हेलो दोस्तों, नमस्कार। जीएस यूनिकार्ड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम लोग बात करेंगे CTET प्राथमिक लेवल के परिणाम न जारी करने के लिए हाई कोर्ट ने आर्डर किया। इस पर भी अभी b.Ed को उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने आर्डर किया कि b.Ed को प्राथमिक से बाहर किया गया। अब ctet के प्राइमरी लेवल के सर्टिफिकेट को इनवैलिड करने की बात की गई है, या फिर जो रिजल्ट है, जो भी रिजल्ट जारी होने वाला उसकी बात की गई है। आगे बात करेंगे जो 20 अगस्त को ctet होने वाला, इसके लिए क्या खबर है, चलिए बिल्कुल देखते हैं आगे बिल्कुल क्या है। Mp की शिक्षक भर्ती से भी b.Ed अभ्यर्थियों को किया गया बाहर, बिल्कुल बहुत तगड़ा झटका है। कक्षा एक से लेकर पाँच तक सरकारी स्कूलों में शिक्षक भर्ती के पद के लिए b.Ed अभ्यर्थियों को सुप्रीम कोर्ट ने अमान्य देते हुए b.Ed को बाहर कर दिया गया है। केंद्रीय विद्यालय संगठन की ओर से मध्य madhyapradesh में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए दिसंबर 2022 में विज्ञापन जारी हुआ था। इन दोनों विज्ञापनों की बात करो या इस, इस कोर्ट के आर्डर के बाद भी b.Ed को वहां से बाहर कर दिया गया। दूसरी चीज़ क्या है कि ctet में अभ्यर्थी जो सफल हुए थे उनके प्रमाण पत्र को भी रद्दीकरण करने की बात की गई। इसके पहले जो b.Ed वाले लेवल फर्स्ट में जो पेपर दे रखे थे कि मतलब प्राइमरी लेवल का, उनके सर्टिफिकेट को इनवैलिड करने की बात कर दी गई है कि भाई आपका, और आप देखिए कि आपके सर्टिफिकेट जो आप इसके पहले जुलाई जनवरी में ctet दिए थे, पास हो गया आपका सर्टिफिकेट, उसमें नीचे नोट में लिखा लिखा गया है according to supreme court order के अनुसार हम आपका रिजल्ट के बारे में क्या सोचेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के आने के बाद आपके रिजल्ट को इनवैलिड कर दिया गया है। इसी तरह इसमें और बात क्या है, ctet के सफल अभ्यर्थी को परीक्षा परीक्षा जो अभी होने वाली है इस पर क्या असर पड़ेगा, या फिर जो इसके पहले परीक्षा देख रहे हैं तो मतलब b.Ed वाले जो पेपर फर्स्ट कहने मतलब जो आप प्राइमरी लेवल का सर्टिफिकेट था वो इनवैलिड हो जाएगा। इसका मतलब है कि आप जो 20 अगस्त को पेपर होने वाला है, इसमें प्राइमरी में जो b.Ed वाले जाएंगे इनका उनका कोई ctet देने कोई मतलब नहीं है, साफ साफ बात यह है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अनुसार सीबीएसई ने दिसंबर 2022 में आयोजित केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा ctet प्राथमिक स्तर में शर्त रखी थी कि प्रमाण पत्र की वैधता सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के आधार पर होगी। तब सुप्रीम कोर्ट ने इस निर्णय दे दिया, इसीलिए आपका सर्टिफिकेट अमान्य हो गया है। अभी जो ctet में इसके पहले भी जो ctet के एग्ज़ाम हुए हैं, या जो 2020 से जो ctet के एग्ज़ाम हुए हैं, 2022 में भी जो ctet के एग्ज़ाम हुए हैं, आपके लेवल वन के मतलब पेपर फर्स्ट का सर्टिफिकेट बिल्कुल इनवैलिड कर दिया जाएगा। अब जो 20 अगस्त को b.Ed वाले बिल्कुल आप इसमें ना जाएं कि पेपर देने, देखिए इसमें साफ साफ है कि आप पेपर देने ना जाएं, हो सकता है आपकी कोई गाइडलाइन अभी आ जाए कि आपको पेपर देने ही ना दिया जाए। तो पहला पेपर आपका देने कोई मतलब नहीं, अगर आपके पास सर्टिफिकेट है भी तब भी आपको इनवैलिड के, इसलिए जो bihar शिक्षक भर्ती के लिए जो लोग सोच रहे हैं वैसे भी bihar में अब वो वैलिड नहीं रहे, क्योंकि आपका ctet ही वैलिड नहीं रहेगा तो अदर स्टेट वाले उसमें जा नहीं पाएंगे। एक यही अच्छी खबर थी। अगर कोई नो न्यूज आती है तो हम इसके बाद।